हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टो आवर चन्में इंडिया जोबलट। आज के इस नए वीडियो में हम बात करेंगे कि जारकन सिच्छक पात्रता परिच्छा 2020 की होने वाली परिच्छा में 125 का कम्प्लीट सिलेवस क्या होगा। इस बार एक्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक का प्रश्ण पूछा जाएगा और जायदा तर प्रश्ण NCRT बुक और CBC बुक से पूछे जाने की संभावना है और अगर आपने अभी तक हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज अभी जाकर पहले पिछला वीडियो देख ले क्योंकि उस वीडियो में JT exam pattern की complete जानकारी दी गई है और जब तक आपको exam pattern का knowledge नहीं रहेगा तब तक आप syllabus की अच्छी तरह से नहीं समझ पाएंगे प्रिबियो वीडियो का link description में तो था i button में दिया हुआ है तो चलिए जानते हैं 2019 की नहीं निमाव लिगाने के बाद ज़ार्खन सिछक पात्रता परिच्छा 2020 के primary teacher 1 to 5 paper 1 का नया syllabus क्या होगा लेकिन जार्खन टीचर एली टेस्ट का complete syllabus जानने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखे और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल इंडिया जो बलट को subscribe कर ले और वीडियो को like और अपने दोस्तों के साथ share करना बिल्कुल न भूले क्योंकि सिशक न्युक्ति की सारी जानकरी आपको यहां सबसे पहले दी जाती है और बहुत जल्द जेटेट का exam preparation भी अस्टार्ट होने वाला है तो friends हमारा सबसे पहला subject है child development pedagogy जिससे 20 प्रस्ण पुछे जाएंगे 20 marks के लिए जिसमें से child development के 15 marks के प्रस्ण पुछे जाएंगे concept of development, विकास की अवधारना, principle of the development of children, बच्चों की विकास की सिद्धांत, influence of the heredity and environment, अनुवान सिक्ता और परियाव रण के परभाव socialization process, समाजिक रण की परिकिरिया, concept of child, centered and progressive education, बाल केंदरित और परगती सिल्षिछा के अवधारना critical perspective of the construct of the intelligence, खुफिया निर्बान का महत्वपूर्ण प्रिप्रेच, language and thought, भासा और सोच, जेंडर अजिये social contract, एक समाजिक निर्बान की रूप में लिंग formulating a process, the question for the assessing, readiness level of learners, बच्चों की ततपरता के अस्तर को आकलन करने के लिए उप्यूप्त सवाल त्यार करना addressing the needs of children with learning difficulties, important, सिखने में कठनाई, कमजोर बच्चों को सम्भोधित करना और B है पेडगोगी, सिख्चा सात्र, जिससे 5 माक्स के प्रशन पुछे जाएंगे तो पहला है how children think and learn, बच्चे कैसे सोचते हैं और कैसे सीखते हैं basic process of teaching and learning, सिखन और सिखने की परिकिरिया, alternative conception of learning in children, बच्चों में सिख्चा के वेकल्पिक धारना है condemnation and emotions, अनुभूती और भावनावों, motivation and learning, प्रेरना और सिखना, factors contributing to learning, बेक्तिगत और परियावरन हमारा दूसरा subject है language 1, जिससे 40 प्रस्णों पूछे जाएंगे 40 marks के लिए, जिसमें से हिंदी से 20 marks और इंगली से 20 marks तो चली जानते हैं हिंदी के सिले वस, हिंदी की ध्वनी की वेवस्था, हिंदी वर्न, वर्न माला, अर्थ हेवं व्याकरण से संबंदित असुधियां और उनका संसोधन करना, हिंदी का सब्द भंडार, तत्सम, तद्वाव, देशज और विदेशज सब्द, सब्द रचना उपसर्ग परत्याई संधी समास और हिंदी की वाक की रचना वाक की भेद रचना की दृष्टी से सरल मिश्र और संयुक्त वाक्या अर्थ की दृष्टी से सेविधी वाचक निशेद वाचक आग्या वाचक प्रश्ण वाचक विश्मे वाचक संधे वाचक इ एकार्थक सब्द अनेक के लिए एक सब्द से प्रस्ट पुछे जाएंगे एक सब्द के विभिन परियोग के बारे पढ़ना है मुहावरे और लोकोक्तियां हिंदी के परमूख लेखक हिंदी के परमूख कवी हिंदी कावियार उसका विकास हिंदी भासा और सहित्य भासा, राष्ट भासा का परिचय, बोली और भासा में अंतर, हिंदी भासा का विकास English, जिससे 20 परासर पुझे जाएंगे Two unseen pros, passage with caution and comprehension Grammar and verbal ability Principles of language teaching Role of listening and speaking Function of language and how children use it, यह tool Challenges of teaching language Language difficulties, errors and disorders Language skills, teaching, learning materials, test books Multimedia materials और हमारा तीसरा सब्जेक्ट है Language Two जिसमें छेत्रिय भासा या जन्जातिय भासा में 20 माक्स का प्रश्न आने वाला है लेकिन छेत्रिय भासा और जन्जातिय भासा में बहुत सारे language होते है और इन सभी language की syllabus की जानकारी दे पाना possible नहीं है तो आप हमें comment कर बताए कि आपको कौन से भासा का syllabus चाहिए comment आने के बाद देखेंगे कि छेत्रिय भासा और जन्जातिय भासा में कौन कौन से भासा का syllabus लाना जरूरी है और हमारा चौतर सब्जेक्ट है mathematics जिसमें से 60 को चल पुछे जाएंगे 60 मार्ग से के लिए जिसमें से geometry, shapes and aspectical understanding, solids around us, numbers, addition and subtraction, multiplication, division, measurement, weight, time, volume, data handling, patterns, money, nature of mathematics, place of mathematics in curriculum, language of mathematics, community of mathematics, evaluation through formal and informal methods, problems of teaching, error analysis and related aspects of learning and teaching, diagnostic and remedial teaching और हमारा पांचवा सब्जेक्ट है environmental studies जिसमें से 60 पुछे जाएंगे 60 मार्ग से के लिए जिसमें पहला है family and friends, relationships, works and play, animals, plants, food, shelter, water, travel आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना हैं, नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे 6-8 का complete syllabus आई सक्क्राब्स झात